तो चलिए बोर्ड में एक आप लोग को एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, इस तरह का क्वेश्चन अक्सर कंपटीशन में आता है, तो इसको समझते हैं कि ये कैसे बनेगा आखिर। तो बताइए कैसे बनेगा, ये तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा कि कैसे बनेगा। तो चलिए लेट्स चेक करते हैं, according to question, according to question solve करते हैं। गिवन दिया हुआ है x इक्वल टू दिया है two plus root three, two plus root three, right. अब क्या करेंगे, यदि यहाँ पर हम x का मान पुट करते हैं तो यहाँ वन बाई एक्स स्क्वायर का वैल्यू फिर कैसे निकालेंगे, फिर लंबा हो जाएगा। तो वैसे डायरेक्ट नहीं बैठाना, इसका एक ट्रिक है। तो ट्रिक से बनाएंगे, तो ट्रिक से कैसे बनाएंगे, सबसे पहले हम लोग वन बाई एक्स करेंगे, वन अपन एक्स, इसको पलटा देंगे, यहाँ कुछ नहीं तो एक है, यहाँ भी बट्टा कुछ नहीं है तो एक है, तो इसको पलटा दीजिए, तो वन बाई एक्स बराबर one by two plus root three हो जाएगा। अब एक वर्ड आप लोग सुने होंगे, one by two plus root three का परिमेयकरण करेंगे। क्या करेंगे, परिमेयकरण। तो परिमेयकरण इसका कर लेते हैं, यानी दो प्लस रूट तीन, एक बट्टा दो प्लस रूट तीन इंटू, यहाँ प्लस है तो माइनस से करेंगे, यानी माइनस दो माइनस रूट तीन, दो माइनस रूट तीन से गुना भी करेंगे, दो माइनस रूट तीन से गुना भी करेंगे, दो माइनस रूट तीन से भागा भी करेंगे। तो अब हम लोग एक चीज़ यहाँ पर देख रहे हैं कि एक से यदि इसको गुना करेंगे तो सेम टू सेम रहेगा, यानी दो माइनस रूट तीन, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि दुनिया में कोई भी नंबर को एक से गुना कीजिए वो कभी चेंज नहीं होता है। और यहाँ पर एक चीज़ आप लोग को दिख रहा होगा, ये वाला सूत्र याद कीजिए, a plus b into a minus b बराबर हम लोग पढ़े थे a square minus b square. तो यहाँ भी जस्ट वही हो रहा है, बीच में मल्टीपल, यानी a plus b into a minus b बराबर a square minus b square, दो का स्क्वायर और माइनस रूट तीन का स्क्वायर, है ना। कोई डाउट नहीं होना चाहिए यहाँ तक, कोई डाउट यहाँ तक नहीं होना चाहिए। आगे फिर जाएंगे तो दो माइनस रूट तीन बट्टा दो का स्क्वायर हो गया चार और माइनस रूट तीन का स्क्वायर हो गया तीन, रूट तीन का स्क्वायर हो गया तीन। अब बताओ मेरे भाई, दो माइनस रूट तीन अब बट्टा चार में से तीन चला गया, बचा एक, यानी बराबर कितना हो जाएगा, बराबर हो जाएगा दो माइनस रूट तीन, दो माइनस रूट तीन, यही तो होगा। अब बताइए वन बाई एक्स का मान हमारा कितना निकला, दो माइनस रूट तीन। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से लिखेंगे, अब इधर लिख रहे हैं उधर फर्श नहीं दिखेगा, यहाँ से लिखेंगे अब, अब लिखेंगे किसका मान निकालना था, x square plus one by x square का मान फाइंड आउट करना था, तो लिखेंगे x square plus one by x square का मान हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो बताइए एक्स का मान तो दिया है दो प्लस रूट तीन, तो यहाँ पर लिखेंगे दो प्लस रूट तीन, स्क्वायर है तो स्क्वायर लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, फिर बीच में प्लस है, वन बट्टा एक्स, तो वन बट्टा एक्स का मान हमारा निकल गया है कितना, दो माइनस रूट तीन, तो इसको लिख सकते हैं दो माइनस रूट तीन का स्क्वायर। कैसे? ये लाइन समझ में नहीं आया होगा, कैसे? तो वन बट्टा एक्स स्क्वायर को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, वन बट्टा एक्स का होल स्क्वायर, क्योंकि एक का स्क्वायर एक ही होगा, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो आप बताओ ए प्लस बी का होल स्क्वायर और यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर दोनों को तोड़ेंगे, हम लोग का आंसर मिल जाएगा। तो A square A plus B का होल स्क्वायर, तो यहाँ पर ए स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी रूट तीन का स्क्वायर, डायरेक्ट तीन लिख देंगे, ठीक है। फिर plus two A B two यानी दो दूना चार रूट तीन, आप लोग तोड़ करके देख लीजिएगा। फिर यहाँ पर प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार और रूट तीन का स्क्वायर तीन ही होगा, है ना, माइनस फोर रूट थ्री, कैसे? तो प्लस माइनस यानी माइनस प्लस ख़त्म। उसके बाद देखो यहाँ पर आ, दो का स्क्वायर हो गया चार प्लस तीन, फिर प्लस चार प्लस तीन, चार चार आठ और तीन तीन छः, आठ छः चौदह, यही होगा आपका आंसर। यानी इसका मान निकल जाएगा x square plus one by x square का मान निकल जाएगा आपका चौदह, यही होगा आंसर। अगर आप इस तरह से डायरेक्ट बनाते हैं, एक्स का मान डायरेक्ट अगर पुट करते हैं ना तो बहुत लंबा चले जाता, हो सकता कि आंसर भी नहीं मिलता। तो वीडियो कैसी लगी, है ना मज़ेदार, तो शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।